अजी अच्छा, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूं आप बहुत मजा आऊंगा और फास्ट ट्रैक में आपका कंटेंट बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहा होगा। पर ऐसा क्यों हो रहा है कि लाइक्स की कमी दिख रही है? ये हमें रोक रहा है फर्दर वीडियोस को अपडेट करने के लिए। तो प्लीज जल्दी से हर वीडियो के ऊपर 500 लाइक का टारगेट है जो आपको पूरा करना है। पहले नहीं, हर वीडियो के ऊपर आपको 500 लाइक का टारगेट पूरा करना है ताकि हम नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी से अपडेट कर सकें। चलिए शुरुआत करते हैं। उम्मीद करता हूं आपके पास ये फास्ट ट्रैक बुक अब तक होगा और आप इसमें आगे बढ़ रहे होंगे। यस, चलिए इंडेक्स की अगर हम बात करें तो अब तक हमने क्या देख लिया है, हम लोगों का चैप्टर नंबर वन क्या हो चुका है सर, खत्म हो चुका है। That is basic tax calculation वाला पार्ट खत्म हो चुका है। उम्मीद ये कर रहा हूं कि आपने मॉड्यूल से, क्वेश्चन से, जो भी आपके पास बुक है, आपने इससे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए होंगे और अपनी प्रैक्टिस को और ज्यादा मजबूत कर लिया होगा। डरना नहीं है, आगे भी कुछ प्रॉब्लम्स आएंगे जहां पे टैक्स कैलकुलेशन आएगा, फिर से हम लोग वहां पे उसको रिवाइज करेंगे। अब जो मैं नेक्स्ट टॉपिक लेने जा रहा हूं, नेक्स्ट टॉपिक है आपका income tax authorities. Yes और नो, राइट? तो ये जो टॉपिक है इनकम टैक्स अथॉरिटीज, पहले मैं आपको इसका ब्रीफ दे देता हूं और हम कैसे आगे बढ़ने वाले हैं उसके बारे में भी बता देता हूं। देखिए, मैंने एक पूरा का पूरा चार्ट बनाया है जिसको मैं कहता हूं असेसमेंट चार्ट। ये मेरे क्यूमुलेटिव एक्सपीरियंस से एक बना हुआ चार्ट है जो आपको बहुत ज्यादा मजा देगा और प्रैक्टिकल ओरिएंटेशन लेकर के जाएगा। अगर आप वो बच्चे हैं जिसमें आर्टिकलशिप में डायरेक्ट टैक्सेस का पार्ट सिलेक्ट नहीं किया या डायरेक्ट टैक्स में बहुत ज्यादा वर्क नहीं किया, तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा एनर्जेटिक, बहुत ज्यादा नॉलेज ओरिएंटेड, कंटेंट ओरिएंटेड चीज रहेगी कि यार असेसमेंट्स किस तरीके से होते हैं। यस और नो। और मैं सर आपको बता रहा हूं, आपको असेसमेंट से प्यार हो जाएगा अगर आपने एक बार इन टॉपिक्स को पूरा का पूरा कर लिया तो। यस, अच्छा, अब इनकम टैक्स अथॉरिटीज को सबसे पहले लेने का एक रीजन मैं आपको समझाता हूं। अगर आप मॉड्यूल ओपन करेंगे, आपको इनकम टैक्स अथॉरिटीज नाम का कोई चैप्टर स्पेसिफिकली नहीं दिखता है। आपको you know assessment procedure के अंदर में ही ये एक टॉपिक है जो कवर होता है। हालांकि इसके सेक्शन अलग है और ये एक टॉपिक भी अलग है, बट मॉड्यूल में नंबर ऑफ टॉपिक्स कम हो इसके लिए उन्होंने शायद ऐसा किया होगा। अभी जो इनकम टैक्स अथॉरिटीज है, ये बिफोर फेसलेस असेसमेंट, जो फेसलेस असेसमेंट नाम का चीज है जो 2019 से आ चुका है, फेसलेस असेसमेंट के पहले जो था ये चैप्टर बड़ा रेलेवेंट था, और फेसलेस असेसमेंट आने के बाद इस सेक्शन, इस चैप्टर के जितने भी पावर थे ये सारे के सारे किसको चले गए, you know the national faceless authorities को चले गए। अब ऐसे केसेस के अंदर में, ऐसे केसेस के अंदर में you know इस चैप्टर का जो स्कोप है वो बहुत कम हो चुका है। लेकिन इस चैप्टर के दो सेक्शन जो है ये बहुत ज्यादा रिलेवेंट है। एक है सेक्शन 116 और दूसरा है सेक्शन 119। यस और नो। आगे कई जगह पे इन चीजों का रेफरेंस आएगा जिसके लिए छोटा सा चैप्टर है और you know इसे फटाफट खत्म करना चाहिए। यस, अगेन मैं आपको साथ साथ में बता दूंगा क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वो आप मेरे साथ देख लीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की।
धन्यवाद मालिक जी। अब देखिए ये है आपका असेसमेंट चार्ट। अगर आप नोट्स देखेंगे तो ये आपका असेसमेंट चार्ट। मैं पहले आपको असेसमेंट चार्ट समझाऊंगा। इस एक चार्ट के अंदर में आपके आने वाले 20-22 टॉपिक कवर है। आप बिलीव नहीं करेंगे बट मैं आपको समझाता हूं। इस एक चार्ट के अंदर में कवर्ड है। आपने आज तक अगर डायरेक्ट टैक्सेस में काम नहीं किया है सर आर्टिकलशिप के अंदर में, तो इस एक चार्ट को समझो और आपको मजा आ जाएगा। और सर फिर आप देखना कैसे आपको टॉपिक दिमाग में जाता है कि कौन से टॉपिक के बाद क्या पढ़ना है। अगर आपको ये समझता है ना कि कौन से टॉपिक के बाद क्या पढ़ना है, डीटी आपको इंटरेस्टिंग लगने लगेगा। यस, डीटी आपको इंटरेस्टिंग लगने लगेगा। तो जरा सुनिए, ऑफिस में हम करते क्या है, एक बार इमेजिन कीजिए। जो क्लाइंट होता है, क्लाइंट अपनी इनकम कमाता है। यस, यानी घर से निकलते ही सबसे पहले असेसी अपनी साल भर की फाइनेंशियल ईयर में इनकम कमाता है। इनकम कमाने के बाद आती है उसके रिटर्न भरने की बारी। यस, यानी वो एक ड्यू डेट आती है जुलाई या अक्टूबर, जहां पे उसको क्या भरना पड़ता है, रिटर्न भरना पड़ता है। यस, जहां पे उसको क्या करना पड़ता है, रिटर्न भरना पड़ता है। अब यहां पे दो ऑप्शन है। एक, कुछ लोग जो कंप्लायंस बहुत प्यार से करते हैं, ये लोग रिटर्न भरते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रिटर्न भरते ही नहीं। रिक्वायरमेंट थी, रिटर्न नहीं भरा, टाइम पे नहीं भरा, एटसेट्रा। बराबर है। यानी असेसी घर से निकलते ही सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट आती है उसकी रिटर्न पे आती है। ये रिटर्न कहां जाता है सर? ये रिटर्न जाता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। ये रिटर्न कहां जाता है सर? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। तो लेट अस फर्स्ट अज्यूम कि असेसी एक समझदार असेसी है और वो अपना रिटर्न भर देता है। तो जैसे ही असेसी रिटर्न भरता है, ये रिटर्न जाता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। अब इस रिटर्न का होता क्या है, कभी सोचा है? आइए समझते हैं ये रिटर्न का आखिर होता क्या है। देखिए, हम टेक्निकली दो तरीके के रिटर्न भरते हैं। एक होता है इनकम टैक्स रिटर्न जिसको हम आईटीआरस कहते हैं, और दूसरा होता है टीडीएस टीसीएस रिटर्न। यस, तो इनकम टैक्स में मुख्य तौर पे दो रिटर्न है, एक होता है इनकम टैक्स रिटर्न और दूसरा होता है you know TDS TCS return. अब जो इनकम टैक्स के रिटर्न है ना, वो ट्रेसेस में जाते हैं। जो सॉरी इनकम टैक्स के जो रिटर्न है ये सीएएसएस में जाते हैं। अब ये सीएएसएस क्या है? Computer aided scrutiny software. Come again, computer aided scrutiny software, right. तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया एक सॉफ्टवेयर, ये जाता है सर सीएएसएस के अंदर में। और जो आपके टीडीएस टीसीएस के रिटर्न है वो जाते हैं सर ट्रेसेस के अंदर में। तो जो आपके टीडीएस टीसीएस के रिटर्न है वो जाते हैं ट्रेसेस। अब ट्रेसेस का फुल फॉर्म है TDS reconciliation analysis and correction enabling system. TDS reconciliation analysis and correction enabling system. Are you getting the point? So मालिक असेसी रिटर्न भरता है, रिटर्न जाता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में, या तो वो सीएएसएस में प्रोसेस होगा या तो वो ट्रेसेस में प्रोसेस होगा। अगर आपने डीटी में थोड़ा सा काम किया है तो आपने देखा होगा आर्टिकलशिप के अंदर में कि सर यू नो जब आप टीडीएस का काम करते हैं, टीडीएस की फाइलिंग करते हैं, वो ट्रेसेस की वेबसाइट पे होती है। आई होप आपको याद होगा। अब रिटर्न आप क्या करते हो, सबमिट कर देते हो। ये रिटर्न सबमिट होने के बाद क्या होता है, यहां से आपका फाइनल का पार्ट शुरू होता है कि भैया ये रिटर्न सबमिट करने के बाद आखिर होता क्या है। सर रिटर्न सबमिट करने के बाद सबसे पहले हंड्रेड परसेंट रिटर्न, ओके वापस से सुनिए, हंड्रेड परसेंट रिटर्न, चाहे वो टीडीएस हो, टीसीएस हो या फिर आपका आरओआई हो, नॉर्मल रिटर्न ऑफ इनकम हो, इन हंड्रेड परसेंट रिटर्न का क्या होता है, समरी असेसमेंट वन फोर थ्री वन सेक्शन है वन फोर्टी थ्री वन समरी असेसमेंट होता है। सर हर रिटर्न का समरी असेसमेंट होना मैंडेटरी है, तो ये समरी असेसमेंट होगा ही। अब इस समरी असेसमेंट में क्या होता है, देखिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ना अपना काम करने के लिए एक सॉफ्टवेयर बनाया। इस सॉफ्टवेयर के अंदर में उन्होंने कुछ चीजें ऑटोमेटिकली क्या कर दी, सेटल कर दी, ताकि असेसमेंट करने से पहले ही कुछ चीजें, कुछ गड़बड़ ऑटोमेटिक क्या आ जाए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के सामने आ जाए। तो मुख्य तौर पे यहाँ पे पांच चीजें होती है। अर्थमेटिकल एरर, अगर आपने जो आईटीआर भरा है, जो रिटर्न भरा है, इसके अंदर में कोई अर्थमेटिकल एरर होगा वो यहाँ पे रेक्टिफाई होता है। यस, इनकरेक्ट क्लेम, मान लीजिए आपने कोई क्या कर दिया है, क्लेम कर लिया जिसके लिए आप एलिजिबल नहीं है, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट उसको क्या करेगा, यू नो रेक्टिफाई करेगा। तीसरी चीज, अगर आपने रिटर्न ड्यू डेट के बाद सबमिट किया है, मान लीजिए अगर आपका जो रिटर्न है ये ड्यू डेट के बाद सबमिटेड है, तो आपने कोई लॉस क्लेम किया है तो उसको कैरी फॉरवर्ड नहीं करने मिलेगा। इंटर में सोचो हमने पढ़ा था, इंटर में हम लोगों ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था बेटा, हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर आपने लॉस रिटर्न टाइम पे नहीं भरा तो लॉस कैरी फॉरवर्ड हो सकता नहीं। तो ऐसे रिटर्न जो टाइम पे सबमिटेड नहीं है, ऐसे रिटर्न जो टाइम पे सबमिटेड नहीं है, ऐसे लॉस को क्या कर देगा वो, डिसअलाउ कर देगा। और दो और फर्दर एडजस्टमेंट से जो टैक्स ऑडिट से आती है वो एडजस्टमेंट्स यहां हो जाएगी। अब ये सारी एडजस्टमेंट्स होने के बाद जो एओ होता है, एओ होता है खुद ही you know strategic management team of CBDT क्या करती है, आपके एरियाज के जो लोग होती है उन्हें आइडेंटिफाई करके देती है कि आप इनका डिटेल्ड असेसमेंट कर सकते हैं। नाउ असेसमेंट करना मतलब क्या होता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जो असेसिंग ऑफिसर होता है ये पूरी की पूरी आपकी इनकम को चेक करता है कि क्या ये इनकम टैक्स पैरामीटर्स के हिसाब से सही है कि नहीं है, ये लॉ के हिसाब से सही है या नहीं है। यस, तो चलिए यहां तक का बात वापस देखते हैं। असेसी सबसे पहले अपनी इनकम कमाता है, फिर रिटर्न भरता है। रिटर्न कहां जाता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाता है, या तो वो ट्रेसेस में जाएगा या तो वो सीएएसएस में जाएगा। ठीक है, हर रिटर्न का क्या होना जरूरी है, समरी असेसमेंट होना जरूरी है। समरी असेसमेंट होने के बाद वो खुद आइडेंटिफाई करके देते हैं कि भैया किन किन लोगों का डिटेल्ड असेसमेंट हो सकता है। ये सैंपलिंग बेसिस पे वो खुद यू नो कम्युनिकेट करते हैं कि भैया कितने लोगों का समरी असेसमेंट पॉसिबल है। अब इसके कई पैरामीटर्स होते हैं, जैसे आपने अपने प्रॉफिट सबमिट किए तो ये प्रॉफिट एक लेवल के ऊपर चले गया तो वहां पर रेशियोज लगाए हैं इन्होंने, यस, कि भैया यू नो सेल्स आपका एक लिमिट के ऊपर चले गया तो एक्सपेंसेस आपका एक लिमिट के ऊपर चले गया तो, तो ऐसे कई पैरामीटर्स को टेस्ट करके ये सजेस्ट करते हैं कि भैया आप इनका डिटेल्ड असेसमेंट करो। ये सिर्फ सजेशन होता है, एक्चुअल असेसमेंट करना है या नहीं करना है ये प्योरली एओ पे डिपेंड करता है। तो पर्टिकुलर सी मेरे सामने दस ऑप्शन आ जाएंगे, इन दस लोगों का डिटेल चेकिंग करना है या नहीं करना है, ये राइट हमेशा किसके पास रहेगा, AO, that is assessing officer के पास ही रहेगा, राइट।
अब यहां से दो बातें हो सकती है, एओ को लगता है असेसमेंट नहीं करना चाहिए, एओ को लगता है असेसमेंट करना चाहिए। सी अंडरस्टैंड, अगर एओ को नहीं लगता असेसमेंट करना चाहिए तब तो पूरा मैटर यहां पे खत्म हो गया। अगर एओ को लगता है नॉट टू डू असेसमेंट, यहां पे पूरा चैप्टर ही खत्म हो गया। यस, आपने जो रिटर्न दिया था इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने एक्चुअली उसको कंसिडर कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया, ओके कर लिया, अब ये पूरा विषय खत्म हो गया। यस, पर अगर एओ को क्या लगता है असेसमेंट करना चाहिए, अगर एओ को लगता है कि आपको असेसमेंट करना चाहिए, तो आप जरा सोच के देखिए रिटर्न क्या होता है। आप सभी फाइनल के स्टूडेंट्स हैं तो आप जानते हैं रिटर्न क्या होता है बेटा। Return is a summarised document. हम वहां पे अपना पूरा कंप्यूटेशन थोड़ी ना दिखाते हैं। कंप्यूटेशन में जो एंड में आपका रिजल्ट आया पीजीबी, पीएचपी, सैलरी एटसेट्रा का, हम सिर्फ वहां पे समराइज्ड स्टेटमेंट डाल रहे हैं। मतलब किसी भी ऑफिसर को अगर चेक करना होगा कि ये इनकम कैसे आई है, उसके लिए एक डिटेल्ड बुक्स लगेगी, बोलो हाँ या हाँ। अरे उसके लिए एक डिटेल्ड बुक्स लगेगी, बोलो हाँ या हाँ। तो अंडरस्टैंड क्या होता है सर। अब डिपार्टमेंट को क्या लगेगा कि भैया बुक्स और इंफॉर्मेशन लगेगी जिसके बेसिस पे आपने ये कंप्यूट किया है। वो ऑडिट करेंगे कि क्या आना चाहिए था और आपने क्या शो किया है। कम ऑन, क्या आना चाहिए था और आपने क्या शो किया है, वो इस चीज को चेक करेंगे। Are you getting the point? अच्छा, ऐसा हो सकता है कि पिछले दो तीन बार से एक नाम कंटिन्यूअसली हाईलाइट हो रहा हो और एओ ने आज तक के क्या नहीं किया हो, उस पर असेसमेंट नहीं किया हो। इस साल एओ सोचते बैठा था कि भैया हाँ इस बार तो क्या करूंगा, ये रिटर्न भरे और मैं इसका असेसमेंट करूंगा, लेकिन किस्मत से ही इस बार उसने क्या नहीं किया, रिटर्न सबमिट नहीं किया। एओ क्या करेगा, सेक्शन के अंदर में पावर है, उनसे रिटर्न भी भरवाएगा। तो नेक्स्ट पार्ट आता है आपका सेक्शन 142। सेक्शन 142 आपको दो पावर देता है। पावर नंबर वन, कुछ लोगों से इंफॉर्मेशन कॉल करने का, मतलब जिन लोगों ने रिटर्न भरा और इनका डिटेल्ड असेसमेंट करना है, इन लोगों से डॉक्यूमेंट्स मंगाने पड़ेंगे, इंफॉर्मेशन मंगानी पड़ेगी, और ये 142(1 के अंदर में आए, 142(1)(2 के अंदर में आएगा। दूसरा, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके ऊपर एओ की नजर होगी, इनसे ये क्या करवाएगा, रिटर्न भरवाएगा। तो इसीलिए आप देखिए 142(1 के अंदर में दो पावर है। पहला पावर कुछ लोगों से रिटर्न भरवाने का, दूसरा पावर इंफॉर्मेशन सबमिट करने कहने का, बराबर है। अब ध्यान से सुनिए क्या होगा। आपने रिटर्न भरा, एओ ने बोला कि भैया मेरे को इंफॉर्मेशन दे, अज्यूम कीजिए इंफॉर्मेशन आ गई, ये सारी इंफॉर्मेशन एओ के सामने पड़ी हुई है। अब एओ इस इंफॉर्मेशन क्या क्या करेगा, ऑडिट करेगा सर, ऑडिट करेगा, आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक करेगा, इनकम टैक्स के हिसाब से देखेगा क्या इनकम कंप्यूट होनी चाहिए, एज अगेंस्ट दिस आपने क्या कंप्यूट करी है, कौन से एक्सपेंसेस डिसअलाउ होने थे आपने अलाउ कर दिए। यानी मुख्य तौर पे वो तीन चीजें देखेगा। यस, एसेंशियली वो तीन चीजें देखेगा। Income is not understated, income is not understated, loss is not overstated, loss is not overstated, tax is not underpaid, tax is not underpaid.
तो देखिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तीन ही चीज चाहता है। पहला, इनकम आपने कम शो नहीं करी हो, लॉस आपने ज्यादा शो नहीं किया हो और टैक्स आपका अंडरपेड ना हो। इस ऑब्जेक्टिव से वो आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक करना चालू करेगा। अब यहां पे आपको नहीं लगता दो बातें हो सकती है, एक ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स उसको समझ में आए, दूसरा ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स उसको समझ में ही नहीं आए, यानी बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो मेंटेन करने चाहिए थे ये उस हिसाब से मेंटेन नहीं हुए जिस हिसाब से ये होना चाहिए था। Are you getting the point? Yes. तो ऐसे केस में जहां पे भी उसको ऐसा लगता है कि हाँ यार ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेरे को समझ में नहीं आ रहे हैं, यहां एओ के पास फर्दर दो पावर है, यहां एओ के पास फर्दर दो, दो पावर है। ध्यान से सुनिए, अगर उसको बुक्स ऑफ अकाउंट समझ में नहीं आए, पॉइंट नंबर वन, वो ऑडिट करवाने का राइट रखता है। इसे कहा जाता है स्पेशल ऑडिट। इसे क्या कहा जाता है बेटा? Special audit. वो असेसी को बोल सकता है कि आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स को हम स्पेशल ऑडिट के अंदर में डाल रहे हैं, where in a chartered accountant इसका स्पेशल ऑडिट करके एओ को रिपोर्ट सबमिट करेगा। यस। दूसरा होता है कई जगह पे उसको बुक्स ऑफ अकाउंट से प्रॉब्लम नहीं है, अकाउंट से भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कुछ चीजों की वैल्यूएशन रिलेटेड प्रॉब्लम है जो उसने यू नो अपने अकाउंट्स में शो करी है। तो ऐसे केस में क्या करता है वो वैल्यूएशन ऑफिसर से रिपोर्ट मंगवाता है कि भैया इस पर्टिकुलर चीज का फेयर मार्केट वैल्यू निकाल के दो या वैल्यू निकाल करके दो, बराबर है। तो जैसे ही उसने बुक्स ऑफ अकाउंट मंगाई, बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करना चालू करी, दो बातें होंगी, उसको समझ में आ रहा है, उसको समझ में नहीं आ रहा है। अगर उसको समझ में नहीं आ रहा है, एओ के पास दो पावर है, या तो वो उसका ऑडिट करवा ले, कुछ जगह जहां वैल्यूएशन रिलेटेड प्रॉब्लम है वो उसको क्या करवा ले, वैल्यूएशन करवा ले। Are you getting the point? Yes, are you getting the point? अच्छा जी सर, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अगर उसको सारा books of accounts and all समझ में आ रहा है तो जो असेसमेंट होगी वो होगी 143 के अंदर में। अगर उसको सब कुछ समझ में आ रहा है तो जो असेसमेंट होगी ये किसके अंदर में होगी, 143 के अंदर में। और मान लीजिए आप इनमें से एक भी कंप्लायंस नहीं करते, जैसे आपने रिटर्न नहीं भरा, आपसे इंफॉर्मेशन मंगाई थी इंफॉर्मेशन नहीं दी, यस, आपको बोला था ऑडिट करवाओ, आपने ऑडिट नहीं करवाया, तो ऐसे केस में वो आपकी बजा भी सकता है बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। यानी दो बातें हैं, अगर आप सारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं तो वो भी आपसे कहेंगे 143 आई लव यू, यस। तो अगर आप उनके साथ कोऑपरेट कर रहे हैं 143 होगा, और अगर आप प्यार से नहीं मान रहे हैं वो आपकी बजा भी सकते हैं, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट कर सकते हैं, that will be under 144। Come on, that will be under 144। तो इस धरती पे दो तरीके के असेसमेंट है, वापस से सुनिए, इस धरती पे दो तरीके के असेसमेंट है। एक है स्क्रूटनी असेसमेंट जिसको हम रेगुलर असेसमेंट भी कहते हैं, 143, जहां आप पूरा कंप्लायंस कर रहे हैं, सब कुछ अच्छे से कर रहे हैं, ये हो गया आपका 143 प्यार से करने वाला assessment, scrutiny assessment, regular assessment. अगर आप प्यार से नहीं मानते तो भैया आपकी बजा देंगे, that is best judgement assessment, that is best judgement assessment. ठीक है मालिक। अब पूरा असेसमेंट करने के बाद क्या निकलेगा, फाइनली आपका ऑर्डर निकलता है, या तो कोई अमाउंट पेएबल का या तो कोई अमाउंट रिफंडेबल का। यस और नो। सारा कैलकुलेशन करने के बाद या तो कोई अमाउंट पेएबल आएगा या तो कोई अमाउंट रिफंडेबल आएगा, यही दो चीज हो सकती है। यस और नो। चलिए अब देखिए हम किस तरह से आगे बढ़ेंगे, आगे के चैप्टर्स में हम लोग किस तरीके से आगे जाएंगे, प्लीज समझिए।
सबसे पहले, सबसे पहले मान करके चलिए आप कौन है, असेसी हैं। हम क्या करेंगे, सबसे पहले डिपार्टमेंट को समझेंगे। इस पूरी प्रोसेस में, इस पूरी डीटी के, मैं आज आपका माइंड मैप कर रहा हूं, एक माइंड मैप चार्ट आपको बना करके दे रहा हूं, प्लीज ध्यान से समझिएगा। इस माइंड मैप चार्ट को आप समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा मैं आगे पूरे चैप्टर किस लाइन से लेने वाला हूं। ठीक, सबसे पहले आप असेसी हैं, राइट। आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में क्या करेंगे, रिटर्न सबमिट करेंगे। मोर प्रैक्टिकल ओरिएंटेड तरीके से डीटी पढ़ो। आप रिटर्न किसको सबमिट करोगे, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को। यस, यानी इसके आगे के दो चैप्टर। सबसे पहले हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को समझेंगे, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की हायरार्की को समझेंगे। ये है आपका next chapter, income tax authority. Yes, अब इनकम टैक्स अथॉरिटी को आपको क्या देना है बेटा, रिटर्न सबमिट करना है। तो इनकम टैक्स अथॉरिटी के बाद का आपका नेक्स्ट चैप्टर होगा रिटर्न ऑफ इनकम। यस, इसके बाद का ही आपका नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा बेटा, return of income. Return submit होने के बाद क्या होता है, असेसमेंट शुरू होती है और असेसमेंट में आपके हेड्स ऑफ इनकम कंप्यूट होते हैं। तो रिटर्न के बाद हम लोग हेड्स ऑफ इनकम चालू करेंगे। रिटर्न के बाद हम लोग क्या चालू करेंगे, हेड्स ऑफ इनकम चालू करेंगे, जहां पे आप अलग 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 हेड की इनकम कंप्यूट करेंगे। और उसके बाद हम कहाँ आएंगे बेटा, असेसमेंट प्रोसीजर्स पे आएंगे कि भैया असेसमेंट्स कैसे कंप्यूट होगी। मतलब एक बार हेड की इनकम कंप्यूटेशन आपको समझ में आया तो असेसमेंट्स किस तरीके से कैरी आउट होगी हम लोग वो करेंगे। Are you getting the point? तो एक पूरा इंटरलिंकिंग के साथ पढ़ेंगे, एक के बाद एक के बाद एक टॉपिक। यस, प्लीज मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसा मत करना कि मैंने मैंने सिर्फ पहले बेसिक देख लिया, फिर मैंने सिर्फ कैपिटल गेन देख लिया, सिर्फ पीजीबीपी देख लिया। ये हरकत बिल्कुल मत करो, इंटरलिंकिंग से पढ़ो। मैं आपको कहता हूं मजा आ जाने वाला है आपको। यस, तो बताइए, हमने सबसे पहले टैक्स कैलकुलेशन कर लिया। अब भिड़ना किससे है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से भिड़ना है। अब हम इनकम टैक्स अथॉरिटीज को समझेंगे कि इनकम टैक्स अथॉरिटीज क्या है, उनके पावर क्या है, अब इस चीज को हैंडल कौन कर रहा है। फिर हम समझेंगे रिटर्न भरने के कंप्लायंस क्या है, क्योंकि किसी भी असेसी का इनकम टैक्स का जो पॉइंट है ये रिटर्न भरने से ही शुरू होता है। तो फिर उसके बाद हम कौन सा टॉपिक भरेंगे, रिटर्न, और उसके बाद हम हेड्स में एंटर कर देंगे। Are you getting the point, right? Heads beds complete करने के बाद हम असेसमेंट प्रोसीजर अपील रिविजन्स के अंदर में जाएंगे, which is a little theory part. Yes, तो चलिए शुरुआत करते हैं इनकम टैक्स अथॉरिटीज की। शुरुआत करते हैं किसकी बेटा, इनकम टैक्स अथॉरिटीज की। जरा आइए यहाँ पे, डन है सर। तो चलिए शुरुआत करते हैं इनकम टैक्स अथॉरिटी नाम के टॉपिक से। इनकम टैक्स अथॉरिटीज के अंदर में कहां से कहां तक के सेक्शन है। यस, इनकम टैक्स अथॉरिटीज के अंदर में बेटा सेक्शन है 116 से लेकर के 129 तक के। यस, इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर में 116 से लेकर 129 तक के सेक्शन है। चैप्टर प्योर थियरी है, चैप्टर जो है ये प्योर थियरी है, लेकिन इसमें से काम की कौन कौन सी चीजें है वो मैं आपको बता देता हूं। सेक्शन 116 जो है ये काम का है। यस, तो सबसे पहली चीज जो आपके काम की है वो है सेक्शन 116। दूसरा जो आपके सेक्शन काम का है वो है 119। यस, तो दो चीजें आपके काम की है, सेक्शन 116, सेक्शन 119, और तीसरा सीधा 130 आपके काम का है। देखिए बाकी भी सारे सेक्शन थे लेकिन अब वो काम के नहीं रहे जब से नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर्स आए हैं। तो जब से एनएफएसी आया है ना, तब से ये कोई काम का नहीं बचा। जैसा कि मैंने कहा, ये चैप्टर में इसे मेजर पार्ट जो है वो खत्म हो चुका है और सिर्फ दो सेक्शन है जो आज आपके काम के हैं। तो इस टॉपिक का रेलेवेंस भी उतना ही रखना। अगर मैं टॉपिक्स के मार्क्स की बात करूं तो बहुत हो गया तो चार मार्क के लिए ये आ सकता है, उससे ऊपर ये आ नहीं सकता। तो इसका स्कोप है जीरो से चार मार्क, जिसमें जीरो के चांसेस ज्यादा है, चार के कम है। यस और नो? जीरो के चांसेस ज्यादा है, चार के कम है। तो बहुत छोटा सा टॉपिक है, इसलिए हो सकता है इसका जो ये जो यूनिट है, इसका जो Part A है ये भी आपको बहुत छोटा मिले। इसका जो Part A है ये भी आपको क्या मिले, बहुत छोटा मिले। चलिए आइए बात करते हैं सेक्शन 116 की। सेक्शन 116 बात करता है इनकम टैक्स अथॉरिटीज की। टेक्निकली ये बात करता है हायरार्की ऑफ इनकम टैक्स की। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की हायरार्की क्या है, कौन किसके ऊपर है और कौन किसके नीचे, ये हायरार्की की बात करता है। जब जब भी हम लोग बात करेंगे इनकम टैक्स अथॉरिटी वर्ड की, मतलब इन सारे ऑफिसर्स की हम लोग बात करेंगे और ये कई जगह पे आएगा। तो इनकम टैक्स अथॉरिटी मतलब ये सारे लोग होते हैं, इनकम टैक्स अथॉरिटी मतलब ये सारे लोग होते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। इनकम टैक्स अथॉरिटी की अगर मैं बात करूं, रजिस्टर में लीजिएगा, एक पेज डालिएगा, पेज का नाम रखिएगा इनकम टैक्स अथॉरिटीज, बराबर। इनकम टैक्स अथॉरिटीज की अगर मैं बात करूं तो सेक्शन 116 आपको सबसे पहले बताता है इनकम टैक्स अथॉरिटीज कौन है। इनकम टैक्स अथॉरिटीज में सबसे पहली अथॉरिटी है हमारी CBDT, central board of direct taxes. Yes, CBDT के दो विंग है, एक है एनालिसिस विंग और दूसरा है इन्वेस्टिगेशन विंग। यस, एक है एनालिसिस विंग और दूसरा है मालिक इन्वेस्टिगेशन विंग। अब सीबीडीटी जो है इसके एनालिसिस विंग को सबसे टॉप पे ऐड करते हैं सीसीआईटी या पीसीसीआईटी। सीसीआईटी का फुल फॉर्म है chief commissioner of income tax, PCIT का फुल फॉर्म है principal chief commissioner of income tax. अब इन दोनों में फर्क क्या है पहले ये समझ लीजिए। टेक्निकली फर्क कुछ नहीं है। जो बड़े शहर है, जो बड़े स्टेट है, वहां पे कई सीसीआईटी हो सकते हैं, वहां पे कई सीसीआईटी हो सकते हैं। तो ऐसे केस में उनका एक बॉस बना दिया जाता है जिसको कह दिया जाता है प्रिंसिपल सीसीआईटी। जैसे अगर मैं बात करूं दिल्ली की, जैसे अगर मैं बात करूं दिल्ली की, तो सर दिल्ली के अंदर में रीजन बहुत बड़ा है, तो ऐसे केस में क्या होता है सर, मल्टीपल सीसीआईटी होते हैं और उनके एक हेड को बैठा दिया जाता है called as principal CCIT. Yes और नो मालिक? अच्छा जी सर, ये हो गया एनालिसिस विंग। तो CCIT is chief commissioner of income tax, principal chief commissioner of income tax. यहां पे आएगा PDGIT oblique DGIT. Yes, principal director general of income tax या director general of income tax. Technically अगर देखा जाए तो इनके पावर सेम ही होते हैं, लेकिन ये जो इन्वेस्टिगेशन विंग वाले होते हैं ना, ये रेड, सर्च, सीजर, ये काम ये विंग करता है। यस और नो? आपकी इनकम कंप्यूटेशन करना, लॉ फ्रेमिंग करना, रूल्स बनाना, नोटिफिकेशन, सर्कुलर एटसेट्रा, वो ये लोग पे आते हैं। यस और नो? इनके नीचे आपके होते हैं सीआईटी या पीसीआईटी।
सीआईटी या पीसीआईटी। यस, यहां पे होते हैं सर डीआईटी। यहां पे कौन होते हैं? डीआईटी। तो यहां हो गए commissioner of income tax, principal commissioner of income tax, यहां हो गए डायरेक्टर ऑफ इनकम टैक्स। क्या हो गया बेटा यहां पे? Director of income tax. एक और अथॉरिटी होती है यहां पे, एक और अथॉरिटी होती है जिसको मैं out of the loop draw कर रहा हूं, ध्यान से सुनिए। एक और अथॉरिटी होती है यहां पे जिसको मैं out of the loop draw कर रहा हूं, सीआईटी अपील। मैं इनको चार्ट से बाहर ड्रॉ कर रहा हूं, जानबूझ के ड्रॉ कर रहा हूं, समझना। सीआईटी अपील, मान लीजिए एओ ने, दैट इज असेसिंग ऑफिसर ने क्या कर दिया मालिक, आपकी इनकम कंप्यूट कर लिया एंड यू फील अग्रीव्ड, क्योंकि कुछ डिडक्शन आपके हिसाब से आपको मिल जाने चाहिए थे, उसने कुछ डिडक्शन आपको अलाउ नहीं किए। तो ऐसे केस में क्या होता है, ऐसे केस में आप अपील कर सकते हो किसके पास जाकर के, CIT appeal, that is commissioner of income tax appeal division. Yes, इनको शॉर्ट फॉर्म में ऐसा लिखा जाता है CIT A, that is commissioner of income tax appeal. इस साल से, इस साल से एक जगह अमेंडमेंट भी आया है, हम वो भी डिस्कस करेंगे। फिर सीआईटी के नीचे कौन होता है सर? फिर सीआईटी के नीचे कौन होता है सर? सीआईटी के नीचे होता है सर जेसी और इधर होता है sir JD. Yes, joint commissioner, joint director, joint commissioner and joint director. यहां पे जेसी के बाजू में ना एक और अथॉरिटी इस साल से एडअप की गई है, जेसी अपील। तो जहां जहां पे भी जॉइंट कमिश्नर आया है, ये अमेंडमेंट मल्टीपल जगह हुआ है, जहां जहां पे भी जॉइंट कमिश्नर आया है वहां पे एक और नई अथॉरिटी क्रिएट की गई है, जॉइंट कमिश्नर अपील। और फाइनेंस एक्ट 23 का ये अमेंडमेंट है। ये फाइनेंस एक्ट 23 का क्या है मालिक? अमेंडमेंट है, जेसी अपील। क्या चीज बेटा? फाइनेंस एक्ट 23 का अमेंडमेंट है, जेसी अपील। डन। तो चलिए सबसे पहले कौन होगा? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की हायरार्की समझेंगे। सबसे पहले कौन होता है बेटा? CBDT. CBDT is also considered as authority. CBDT के नीचे कौन? दो लोग, सीसीआईटी, डीजीआईटी। प्रिंसिपल आप ऑटोमेटिक लर्न कर लेंगे। सीसीआईटी, डीजीआईटी। इनके नीचे कौन? तीन लोग, commissioner of income tax, director of income tax, income tax appeal, that is commissioner of income tax appeal. इनके नीचे कौन sir? JC, JD. JC is joint commissioner, JD is joint director. Yes, इसके नीचे कौन? एसी, डीसी, एडी, डीडी। इनके नीचे कौन सर? एसीडीसी, एडीडीडी। अब ये एसीडीसी कौन है? Yes, assistant commissioner, deputy commissioner, assistant director, deputy director, assistant commissioner, deputy commissioner, assistant director, deputy director. Yes sir.
इसके नीचे आईटीओ, इनकम टैक्स ऑफिसर, इसके नीचे कौन sir? ITO, that is income tax officer. ITO के नीचे होता है TRO, that is tax recovery officer. ITO के नीचे होता है TRO, that is tax recovery officer, और उसके नीचे होता है इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, उसके नीचे होता है इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स। पहले ये लिख लीजिए पूरा, डन है sir? Okay, so come again, वापस से सबसे पहले क्या होगा? सीबीडीटी, दैट इज बोलो central board of direct taxes. उसके नीचे क्या? Chief commissioner of income tax. इधर कौन? DGIT, that is director general of income tax. उसके नीचे तीन लोग, commissioner of income tax, director of income tax, CIT appeal. उसके नीचे JC, JC appeal, JD joint director. उसके नीचे ACDC, ADDD, ACDC assistant commissioner, deputy commissioner, ADDD assistant director, deputy director. उसके नीचे कौन? आईटीओ इनकम टैक्स ऑफिसर। उसके नीचे कौन? टीआरओ टैक्स रिकवरी ऑफिसर। उसके नीचे कौन? Inspector of income tax. अब ध्यान से सुनिएगा, इस पूरी गेम में this people will be treated as AO. मतलब आपकी इनकम को जो असेस करता है, आपकी इनकम टैक्स लायबिलिटी जो निकालता है, असेसमेंट जो करता है, ये लोग कौन होंगे सर? एओ होंगे। ये लोग कौन होंगे सर? एओ होंगे। तो ठीक इसी तरीके से आपके, आपके पास डिफरेंट कलर का पेन है, बनाइए। तो आपके असेसमेंट करने के, आपके असेसमेंट करने के जो राइट है, राइट, वो किन के पास है सर? इन्हीं लोगों के पास है। यस, तो चलिए, तो सबसे पहले कौन? सीबीडीटी। तो जब भी हम कहते हैं इनकम टैक्स अथॉरिटी, कहां से कहां तक है सर? सीबीडीटी से लेकर के इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स तक के है सर। यस और नो? अमेंडमेंट कहां है? यहां पे जेसी के बाद जेसी अपील नाम की एक चीज ऐड होगी। यस, अच्छा जी सर, बराबर है। तो ये आपका income tax authority. Income tax authority ये क्यों काम का है? क्या इस पर क्वेश्चन आ जाएगा? Genuinely the answer is no. इस पे आपको क्वेश्चन एक्सपेक्टेड नहीं है फाइनल लेवल पे कि इनकम टैक्स अथॉरिटी एक्सप्लेन करो। ये आपके समझने के लिए कि जहां जहां पे भी इनकम टैक्स अथॉरिटी वर्ड आएगा और हायरार्की आएगी, वहां आपको समझने लायक है कि कौन किसके ऊपर है, कौन किसके नीचे है और एओ कौन कौन हो सकता है। ये समझने के लिए आपको ये सेक्शन काम का है। नेक्स्ट सेक्शन है सेक्शन 117 एंड 118। ये बात करते हैं control of income tax authority की। सेक्शन 117 बोलता है ये हायरार्की को अपॉइंट कौन करेगा। वैसे देखिए भारतीय सरकार क्या करती है, एक एग्जाम लेती है that is called as UPSC, और यूपीएससी में जब आपको आईआरएस कैडर मिलता है तब आप जाकर के इन अथॉरिटीज पे बैठते हो, राइट। ये अथॉरिटीज को अपॉइंट करने का पावर किसके पास है? अब देखिए जो एओज है और एओज के ऊपर ये जो भी है ये हो गए इनके boss. Are you getting the point? तो एओ मतलब कौन? जेसी से लेकर के आईटीओ तक के आपके कौन हो गए? एओ हो गए। और इसके ऊपर की अथॉरिटी कौन हो गई? ये इनके बॉस हो गई। बॉसेस को अपॉइंट करने का राइट किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। बॉसेस को अपॉइंट करने का राइट किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। सेक्शन 117 क्या करेगा? अपॉइंट करेगा principal DGIT, P double C I T, that is principal chief commissioner of income tax, chief commissioner of income tax, DGIT, DIT, CIT appeal. इनको अपॉइंट करने का राइट किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। कैसे अपॉइंट करेंगे सर? ये अपॉइंट करते हैं यूजिंग द यूपीएससी आईआरएस कैडर। ये यहां से क्या करते हैं सर? इनको अपॉइंट करते हैं। तो सेक्शन 117 बस इतनी बात कहता है कि इन अथॉरिटीज को अपॉइंट करने का पावर किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट। बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद मत रखना। नेक्स्ट आता है सेक्शन 118। सेक्शन 118 में क्या किया जाता है? अथॉरिटीज किस तरीके से होंगी, मतलब कौन किसको सबॉर्डिनेट करेगा, कौन किसके अबव होगा, ये सारी चीजें कहां आती है बेटा? 118 के अंदर में आती है। ये सारी चीजें कहां आती है बेटा? 118 के अंदर में आती है। तो सेक्शन 118 क्या करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट को ही पावर देता है, कौन सी अथॉरिटी किसको सबॉर्डिनेट करेगी इसका भी पावर किसके पास है बेटा? Central government. तो ये जो हायरार्की है इसमें कुछ नया ऐड करना या इसमें से कुछ रिमूव करना, ये भी पावर किसके पास है? Central government. Again section power पे बात करता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम का नहीं है। तो CBDT shall by notification provide that income tax authority shall be subordinate to such authority as may be prescribed. Yes, तो 16, 116, 117, 118 काम की चीज 116 अथॉरिटी। अथॉरिटी चलो एक और बार वापस से मेरे साथ रिवाइज करो। पहला सीबीडीटी, यस, दूसरा बोलो जल्दी से सीसीआईटी, तीसरा सीआईटी, चौथा जेसी, जेडी, याद आ रहा है क्या आपको? एसीडीसी, फिर ITO, TRO, inspector of income tax, याद आ रहा है मालिक? नेक्स्ट आता है सेक्शन 119 पावर ऑफ सीबीडीटी। क्या आप जानते हैं या आपने कभी ऑब्जर्व किया है आपके ऑफिस में जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं, जितने भी सर्कुलर आते हैं, यस, जितने भी ऑर्डर आते हैं, उन सब के अंदर में लिखा होता है सेक्शन 119 to C, to the income tax act. Yes, तो जितने नोटिफिकेशन सर्कुलर्स है ये कौन निकालता है? सीबीडीटी निकालता है। पर ये पावर आया कहां से? नोटिफिकेशन निकालने का, सर्कुलर निकालने का, ये पावर आया है सेक्शन 119 से। यस, ये पावर कहां से आया है? सेक्शन 119 से आया है। सेक्शन 119 एम्पावर करता है किसको? सीबीडीटी को। तो सेक्शन 119 empower CBDT to issue notification, circulars, order including any special orders, yes, will be issued by CBDT. Any instruction which is to be given to income tax department, ये भी कहां आता है? सीबीडीटी से, सेक्शन से आता है, सेक्शन 119। तो कल या अगली बार आप कोई भी ऑफिस के अंदर में नोटिफिकेशन या सर्कुलर देखें, देखिए वहां पे लिखा होगा सेक्शन 119। यस, तो सीबीडीटी क्या कर सकता है? किसी भी तरीके के ऑर्डर इशू कर सकता है। हालांकि दो तरीके के ऑर्डर सीबीडीटी इशू नहीं कर सकता। कम ऑन, कम अगेन, दो तरीके के ऑर्डर सीबीडीटी इशू नहीं कर सकता। सर कौन कौन से? पहला, to make a particular assessment और make a assessment in a particular manner.
ध्यान से समझिए, सीबीडीटी सिर्फ एओ के सामने क्या रख सकता है, प्रोबेबल लोग जिनके असेसमेंट हो सकते हैं। एक्चुअल असेसमेंट किसका करना है और किस मैनर में करना है, यह हमेशा पावर रहेगा एओ का ही। यह हमेशा किसका पावर रहेगा, एओ का ही। सीबीडीटी इसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता। यस, नहीं तो हो सकता है कोई सीबीडीटी का बॉस चेयरमैन हो, वो अपना बदला किसी से निकालने के लिए, अपने खुन्नस किसी से निकालने के लिए क्या कर सकता है, बोल सकता है कि इसका असेसमेंट करो। यस, पर काम तो ट्रांसपेरेंसी के थ्रू होना चाहिए। तो ऐसे केस में क्या किया गया है सर, ऐसे केस में ये पावर हटा दिया गया है, क्लियर कट बोला है सीबीडीटी किसी भी तरीके का ऑर्डर इंक्लूड कर सकता है, इंक्लूडिंग स्पेशल ऑर्डर, पर दो तरीके के ऑर्डर इशू नहीं हो सकते। पहला order to make a particular assessment और make a assessment in a particular manner. Yes, कोई पर्टिकुलर असेसमेंट करने का ऑर्डर नहीं दे सकता वो, या असेसमेंट इसी मैनर में होना चाहिए ये नहीं बता सकता। ये प्योर डिस्क्रिप्शन है। वो कहते हैं ना, जो ऑडिटर होना चाहिए वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, याद है ऑडिट में हमने पढ़ा है, ठीक उसी तरीके से एओ क्या कर रहा है, ऑडिट कर रहा है, क्या होना चाहिए था और क्या हुआ है। तो ऑडिटर का क्या होना चाहिए बेटा, इंडिपेंडेंस होना चाहिए, ये इंडिपेंडेंस उसको रखा गया है। So CBDT can not issue order to make a particular assessment और make a assessment in a particular manner. दूसरा, interfere with the work of CIT appeal. CIT appeal एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है। यस, अगर आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के एओ के ऑर्डर से फ्रस्ट्रेटेड है, आप एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी के पास जा सकते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए, और वो है सीआईटी अपील। अब सीआईटी अपील को अगर खुद इनकम टैक्स गवर्न करेगा तो लॉजिकली होगा क्या, डिपार्टमेंट के फेवर में डिसीजन आना है, इसीलिए 119 से ये पावर भी हटा दिया। CB, CIT appeal comes within the income tax authority but works independently, but works independently, again transparency के लिए, क्योंकि वो बैठा है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए। आपके मन में सवाल उठ सकता है बड़े जोर से कि भैया डिस्प्यूट के लिए तो कोर्ट थे सर, डिस्प्यूट के लिए तो कोर्ट थे, ट्रिब्यूनल थे, फिर आपको एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी की घर के अंदर ही जरूरत क्यों पड़ी? ये सुनो, घर के अंदर ही जरूरत क्यों पड़ी? भैया घर के पहले झगड़े घर से ही निपट जाने चाहिए और उसके बाद कहीं बाहर जाना चाहिए, नहीं तो बातें फैलती है। इसके अलावा आपको सनी पाजी का तो डायलॉग याद ही होगा, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। अरे भैया इनकम अगर हम देखा है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में इतने सारे cases, murder, rape etcetera, criminal activity के केसेस पड़े हुए हैं, कहां इनकम टैक्स के मैटर को? इनकम टैक्स पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए एक रेवेन्यू का पार्ट है, पर गवर्नेंस बहुत बड़ी चीज है, वही सॉर्टेड नहीं हो रहे, वहीं पे इतने इश्यूज है, आपको कहां जगह मिलने वाली है इन चीजों के लिए? तो ऐसे केसेस के अंदर में क्या किया सर, आपको डिस्प्यूट रिजोल्यूशन के लिए और बॉडीज बनाने की जरूरत थी। तो ट्रिब्यूनल और कोर्ट से चीजें जब हैंडल नहीं हो रही थी तो हमने अपनी एक independent authority within the income tax department ही बना दी, और ये क्या करती है अब सर, डिस्प्यूट रिजॉल्व करती है। इसलिए कहा जाता है सीआईटी अपील। लोग जाते हैं, इन्हें अपील करते हैं कि मेरे साथ ग्रीवियंस हुआ है, मेरे साथ, अ, यू नो हार्डशिप हुई है और मुझे रिड्रेसल चाहिए इस चीज का, ताकि बहुत सारा पैसा कोर्ट का भी बच जाए, बहुत सारा समय आपका बच जाए और तुरंत फटाफट इस चीज के ऊपर क्या आ जाए, डिसीजन आ जाए। Are you getting the point? चलो कम अगेन। तो सीबीडीटी क्या कर सकती है, सेक्शन 119 के अंदर में पावर दिया है, किसी भी तरीके का order, notification, circular including special order निकाल सकती है। दो तरीके के ऑर्डर नहीं निकाल सकती, टू Make a particular assessment or make assessment in a particular manner or interfere with the work of CIT appeals. Yes or no? अच्छा जी, सीबीडीटी के पास क्या पावर है सर? सीबीडीटी के पास एक और पावर दिया है 119 बी के अंदर में सीबीडीटी को पावर दिया है टू रिलैक्स सर्टेन प्रोविजन और to provide additional time limit और एनी काइंड ऑफ रिलीफ। चलिए वापस से, to provide any kind of relief, किसी भी तरीके का रिलीफ दे सकती है। आपने ये देखा है आर्टिकलशिप के अंदर में ड्यू डेट आता है, ड्यू डेट आने के बाद क्या आता है, एक नोटिफिकेशन आता है, आपके टाइम लिमिट को क्या कर दिया जाता है, एक्सटेंड कर दिया जाता है। यस, ये कहां से आ रहा है? 119 का एक पावर है, पावर देता है कि आपके टाइम लिमिट को क्या कर देना, एनहांस कर देना, आपकी पेनल्टी अगर कुछ लगी होगी तो उसे क्या कर देना, रिड्यूस कर देना। यस, उसे क्या कर देना, रिड्यूस कर देना, या फिर किसी भी अदर तरीके का रिलैक्सेशन दे देना। यहां पे ये सीबीडीटी का जो पावर है ये एक अनलिमिटेड पावर है, वो किसी भी तरीके का रिलीफ दे सकता है। यस, ये जो पावर है ये एक अनलिमिटेड पावर है और वो किसी भी तरीके का क्या कर सकता है, रिलीफ दे सकता है, चाहे वो फीस के अंदर में हो, चाहे वो टैक्स के अंदर में हो, चाहे वो इंटरेस्ट के अंदर में हो, चाहे वो पेनल्टी के अंदर में हो, किसी भी तरीके का रिलीफ सीबीडीटी को क्या किया जा सकता है, पूछा जा सकता है, ग्रीवेंस रिड्रेसल के लिए बोला जा सकता है। Are you getting the point? Yes. अच्छा जी, क्या सीबीडीटी लेजिस्लेटिव प्रोविजंस अमेंड कर सकती है क्या? Understand, CBDT legislative provision amend नहीं कर सकती, वो नोटिफिकेशन ला सकती है, सर्कुलर ला सकती है, पर लेजिस्लेटिव प्रोविजन वो लोग क्या नहीं कर सकते सर, अमेंड नहीं कर सकते। लेजिस्लेटिव कोई भी लॉ बनाना है तो अथॉरिटी कौन थी बेटा, पार्लियामेंट या president. Are you getting the point? तो सीबीडीटी नया लॉ नहीं बना सकती, लॉ बनाने का, लेजिस्लेशन बनाने का पावर किसके हाथ में है, पार्लियामेंट या प्रेसिडेंट के हाथ में ही है। हाँ, उससे रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन, सर्कुलर या ऑर्डर है वो सीबीडीटी जरूर इशू कर सकती है। चलिए आइए, CBDT may issue order, instruction, direction, circular, notification, ये सारी किसके हाथ में है, CBDT. However, CBDT is however not empowered to issue the following order: require any income tax authority to make a assessment or assessment in a particular manner or interfere with the discretion of JC appeal और सीआईटी अपील। यहां पे भी फाइनेंस एक्ट से अमेंडमेंट आया है, यहां सीआईटी अपील के ऑब्लिक करके क्या आ गया बेटा, जेसी अपील आ गया है, यहां पे भी हुआ है amendment. Yes, CBDT can now also relax 234F, that is जो 234F में फीस लगती है, हम रिटर्न टॉपिक में देखेंगे, उसको भी आप क्या कर सकते हो, रिलैक्स कर सकते हो, राइट। सीबीडीटी और क्या कर सकती है, पास जनरल और special order authorising any income tax authority, yes, other than JC और CIT appeal to admit a particular claim, exemption, deduction, refund, losses made even after the expiry of specified period to avoid genuine hardship faced by the assessee. तो किसी भी तरीके के genuine hardship avoid करने के लिए सीबीडीटी क्या कर सकती है, रिलैक्सेशन दे सकती है, टाइम लिमिट आगे बढ़ा सकती है, किसी भी प्रकार का रिलीफ प्रोवाइड कर सकती है। CBDT does not have power. S V Gopal Rao and others का केस था, केस कहता है CBDT do not have the power to amend the legislative provision, वो उससे रिलेटेड ऑर्डर सर्कुलर निकाल सकते हैं, लॉ को अमेंड करने का पावर इनके हाथ में नहीं है। यस और नो? अच्छा जी, हाँ, यस। अब देखिए एक और केस था Regan power tech private limited का केस। अब इस केस के अंदर में क्या हुआ जरा समझिएगा। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट था, इन्होंने ऑडिट रिपोर्ट साइन करने से क्या कर दिया, डिनाई कर दिया ऑन द लास्ट डे। जिस दिन ड्यू डेट थी उस दिन क्या कर दिया उन्होंने, ऑडिट रिपोर्ट साइन करने से मना कर दिया। अब ऐसे केस में जब लास्ट डे पे ही उसने मना कर दिया, असेसी को न्यू सीए ढूंढना, यस और नो, न्यू सीए ढूंढना, एनओसी के कंप्लायंस लेना। एनओसी आप तो जानते ही हैं, अगर कोई अपना सीए चेंज करता है तो एक सीए को क्या करना पड़ता है, ओल्ड सीए को एनओसी देना पड़ता है, न्यू सीए को कि yes you can accept the things. अब एनओसी एंड अदर चीजों में लग गया टाइम। अब टाइम लग गया, ऑडिट रिपोर्ट क्योंकि टाइम पे नहीं गई मतलब पेनल्टी लग गई। अब सवाल उठता है कि क्या सीबीडीटी ये पेनल्टी को भी कंडोन कर सकता है या नहीं? अंडरस्टैंड, डिसीजन आया दैट सीबीडीटी जो है ये किसी भी तरीके के रिलैक्सेशन प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन केस टू केस बेसिस पे सीबीडीटी को ये देखना पड़ेगा कि किसमें करना है किसमें नहीं। तो आंसर इज सिंपल, सीबीडीटी किसी भी तरीके का रिलैक्सेशन दे सकता है, पर ये केस टू केस बेसिस पे क्या हो सकता है, डिफर हो सकता है। चेक करिएगा। CA denied to sign the audit report on the last day. Assessee has appointed new CA, but due to delay in obtaining the NOC from old CA, audit got delayed and due to that assessee filed late return. Delay in carrying out the audit is circumstances beyond the control of assessee. Any delay in filing the return due to such reason should be accepted and delay should be condoned by CBDT. It is the duty of CBDT to exercise its discretion in the proper manner. Yes or no? ये पावर उनको दिया गया है कि आप किसी भी तरीके का रिलैक्सेशन दे दो, लेकिन ये person to person and case to case क्या हो सकता है, बदल सकता है। यस मालिक। चलिए 116 income tax authority, 17 and 18 power of central governments, 119 CBDT के पावर, 119 ए टैक्स पेयर्स चार्टर। ये मोदी गवर्नमेंट ने लाया हुआ एक बहुत ही जबरदस्त चीज है। देखिए जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन है, मुझे पता होना चाहिए कि भैया कौन सी चीज कितने देर में होगी, कितना टाइम लिमिट में लगेगा, कितनी चीजें लगेगी, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। ठीक उसी तरीके से आज तक इनकम टैक्स की तरफ से कभी कोई जवाब नहीं होता था कि हम इस चीज के लिए इतने दिन लगाएँगे, इस चीज के लिए इतना टाइम लिमिट लेंगे, हम इन इन चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल है, हम इन इन चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। ऐसे केसेस में क्या हुआ, निर्मला सीतारमन जी ने यहाँ पे टैक्स पेयर चार्टर निकाला। टैक्स पेयर चार्टर मतलब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की कुछ जिम्मेदारियाँ टैक्स पेयर्स को बताई कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इन इन चीजों के लिए जिम्मेदार रहेगा, इन इन चीजों के लिए इतना टाइम लिमिट इस तरीके से रहेगा, ताकि एक टैक्स पेयर इन्फॉर्म्ड रहे कि उसकी चीज कितने दिन में हो जाएगी।
अब टैक्स पेयर चार्टर का सिर्फ आपको पावर ला के रखा और tax payer tax payer charter introduce भी कर दिया, लेकिन आपके सिलेबस में टैक्स पेयर चार्टर नहीं है, तो सिर्फ सेक्शन दिया गया है कि बोर्ड क्या कर सकता है, अडॉप्ट कर सकता है टैक्स पेयर चार्टर, जो वो ऑलरेडी कर चुका है। बिफोर 2019 ही हमने टैक्स पेयर चार्टर को क्या कर दिया है, अडॉप्ट कर दिया है। तो अब टैक्स पेयर चार्टर आपको लर्न नहीं करना है, सिर्फ आपको सेक्शन देखना है कि हाँ टैक्स पेयर चार्टर को लाने का एक पावर है, और पावर कहां से आया है, 119 ए से आया है। तो आपको इसको again exam point of view से अवॉइड करना है। The board shall adopt and declare taxpayer charter and issue such order, instruction, direction, guidelines to other income tax authority as it may deem fit for the administration of sir charter. Yes or no? चलिए यहां से आइए 127 पे। अब ध्यान से सुनिए, हमने 119 ए तक के पढ़ा, क्या इसके आगे सेक्शन नहीं है कि मैं डायरेक्टली आपको 127 पे लेके जा रहा हूं? नहीं, सेक्शन 120 है, 124 है, you know 127 है, 129 है, इस चारों सेक्शन है। लेकिन जब से फेसलेस असेसमेंट आया है ना ब्रदर, तब से 120 एंड 124 जो है ये कोई काम के नहीं बचे। इनफैक्ट अभी आप 127 एंड 129 भी पढ़ेंगे ना, आपको समझ में आएगा ये भी कोई काम के नहीं बचे। यस, इसीलिए मैंने आपसे कहा तीन ही सेक्शन पढ़ने इस चैप्टर में, 116, 119, 130, गेम ओवर। क्योंकि बाकी जितने भी 120 के पावर थे, 124 के पावर थे, 127 के पावर थे, 129 के पावर थे, इन चारों सेक्शन के पावर को क्लब करके उठा के 130 को दे दिया। समझ में आई बात? तो इन चारों सेक्शन के पावर उठाए 20, 24, 27, 129, चारों को उठाए 130 में डाल दिया। मेरी बात गलत लग रही हो तो नीचे आकर के देख लेना, यहां पे अगर आप ध्यान से देखेंगे 120, 124, 127, 129, चारों के पावर उठा के कहां डाल दिया, 130 के अंदर में डाल दिए। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग अगर आप क्वेश्चन बैंक उठाओगे, जिस you know ऐसे क्वेश्चन बैंक जिसमें बहुत कई पिछले सालों के क्वेश्चन दिए होंगे, आपको डेफिनेटली इस चैप्टर के ऊपर बहुत क्वेश्चन दिखेंगे। बट बिलीव मी 120, 124, 127, 129 के कोई क्वेश्चन अब आपके काम के नहीं है, सब सबमर्ज कर दिए किसके अंदर में, 130 फेसलेस असेसमेंट के अंदर में। यस, तो ये चारों जो भी पावर थे, अब ये कौन एक्सरसाइज करता है, नेशनल फेसलेस असेसमेंट अथॉरिटीज आपको क्या करती है, इसको हैंडल करती है। यस, आइए मैं सीधे चलता हूं 127 के ऊपर। Yes, power to transfer the cases. क्या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट एक केस दूसरे ऑफिसर को ट्रांसफर कर सकता है? वेल, ये तो होना ही चाहिए था, ये तो सेंसिबल पावर है कि मान लीजिए ये ऑफिसर ओवर ऑक्यूपाइड है या ये ऑफिसर you know क्या नहीं कर सकता, उस पर्टिकुलर असेसमेंट को हैंडल नहीं कर पा रहा है, या he could not jump to a particular conclusion. तो ऐसे केस में जिस ऑफिसर ने क्या किया है, इस काम को पहले भी किया है, उसके पास केस क्या कर दिया जाता है, ट्रांसफर। यस और नो, राइट? तो या फिर ऐसा भी होता है, मान लीजिए इस ऑफिसर के ऊपर कोई चार्जेस चल रहे हो, इस ऑफिसर के ऊपर you know कुछ क्लेम लगे हो, कुछ दाग लगे हुए हो, तो ऐसे केस में भी क्या कर दिया जाता है, केस ट्रांसफर कर दिया जाता है। पर इसके पावर कहाँ थे? आप कोई भी चीज ऐसे नहीं कर सकते। हम लॉ की बात कर रहे हैं, लॉ में क्या होता है, कहीं पावर आता है तो आप ऐसा कर पाते हैं। Are you getting the point? तो सेक्शन 127 वो पावर देता था कि जो हायर अथॉरिटीज है, बॉसेस है, बॉसेस मतलब कौन, सीसीआईटी, डीजीआईटी, you know CIT, DIT, ये क्या कर सकते हैं, एक एओ से केस लेकर के दूसरे एओ को ट्रांसफर कर सकते हैं। यस और नो? तो सिंघम से लेकर के किसको ट्रांसफर कर सकते हैं, सिम्बा को केस ट्रांसफर किया जा सकता है। अपनी सीधी भाषा में सिंघम से लेकर के किसको, सिम्बा को ट्रांसफर किया जा सकता है। लेकिन ऐसा कोई भी केस ट्रांसफर करने से पहले डोंट यू थिंक जो ऑफिसर है उसको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कहने की? यस, ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि ऑफिसर ने अपने फेवरेट ऑफिसर को बड़े केसेस दे दिए। तो इसके लिए यहाँ पे एक और प्रोविजन लेके आए थे कि हाँ, कोई भी केस ट्रांसफर करने से पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड जरूर मिलनी चाहिए। और तो ये एक इंटरनल मैटर है कि अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देते होंगे, ये बाहर आपको कभी देखने को नहीं मिलेगा। यस, तो सेक्शन 127 सिर्फ एक पावर देता है, किसके हाथ में, बॉसेस के हाथ में पावर देता है कि आप केस क्या कर सकते हो, ट्रांसफर कर सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर ये within the city case transfer हो रहा है, अगर ये जो केस है ये विद इन द सिटी ही ट्रांसफर हो रहा है, तो आपको तो अपॉर्चुनिटी भी देने की जरूरत नहीं है। बॉस ने बोला करने का तो करने का, विषय खत्म, राइट। तो विद इन द सिटी अगर ट्रांसफर हो रहा है तो अपॉर्चुनिटी भी देने की जरूरत नहीं है। अब ये रिसेंट टाइम में कौन हैंडल करता है, national e assessment centre, that is NEAC। अब रिसेंट टाइम में ये कौन हैंडल करता है, NEAC, that is national e assessment centre. अब ये सीबीडीटी, सीसीआईटी, पीसीआईटी ये नहीं करते। एनईएसी किसी भी ऑफिसर के हाथ से केस दूसरे ऑफिसर के हाथ में क्या कर सकता है, ट्रांसफर कर सकता है। तो चेक करिएगा, PDGIT, Principal Director General of Income Tax, Director General of Income Tax, Principal Chief Commissioner of Income Tax, Chief Commissioner of Income Tax, Principal Chief Commissioner of Income Tax, CIT। इतना सब याद न रखने की जगह डायरेक्ट यहां से भी चालू कर सकते हो, द इनकम टैक्स अथॉरिटी स्पेसिफाइड। अगर इतने सारे लर्न नहीं होने वाले तो ऐसे लिख देना income tax authority specified under section 127। समझ में आया? In specified under section 127 can transfer the case from one AO to another after OOBH। अब ये OOBH क्या है मैं आपको अभी बताऊंगा और आगे के हर चैप्टर में ये वर्ड कॉमन रहेगा। OOBH का फुल फॉर्म होगा अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। इसका फुल फॉर्म होगा opportunity of being heard. Yes, No OOBH is required if the transfer is within the same city. No reissue of notice is required. मान लीजिए केस ट्रांसफर हुआ है, पहले ऑफिसर ने ऑलरेडी नोटिस इशू कर दी, क्या री नोटिस इशू होगी नए ऑफिसर द्वारा? कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि सिस्टम में ऑलरेडी रिकॉर्डेड है किसको नोटिस गया है किसको नहीं गया है, ये ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। Yes or no? Now this section is handled by NEAC, that is National E-Assessment Center. NEAC, that is National E-Assessment Center. Yes.
चलो मालिक, आते हैं 129 के ऊपर। किसके ऊपर? 129 के ऊपर। सेक्शन 129 क्या है? अगेन एक पावर है। देखिए ऐसा पॉसिबल है ना, ह्यूमन है, कभी ना कभी तो उस पोस्ट से रिटायर होगा, या हो सकता है अचानक डेथ हो जाए, या हो सकता है सामने वाला जॉब ही छोड़ दे। Don't you think three of the situations are possible? तो इमेजिन कीजिए एक ऑफिसर को, एक ऑफिसर जो है हो सकता है ये रेजिग्नेशन दे दे, यस, अच्छे वाले चलते खासे जॉब को क्या कर दे आदमी, रिजाइन कर दे, बोले मेरे बच्चे का दसवीं है, चलो रिजाइन कर देते हैं, यस। दूसरा ऐसा हो सकता है ना कि you know अचानक हार्ट अटैक आया या हेल्थ इश्यूज आया, उसने छोड़ दिया। तीसरा ऐसा भी तो हो सकता है कि you know, अ, वो पर्टिकुलर जो ऑफिसर था उसका रिटायरमेंट आ गया और वो रिटायर हो गया, पॉसिबल है। मतलब वो ऑफिसर जो एग्जिस्टिंग काम कर रहा था उसने तो छोड़ दिया, ऐसा तो होगा नहीं ना भैया तेरा रिटायरमेंट का टाइम आ गया पर ये फाइल तेरे को कंप्लीट करके जानी है, ऐसा नहीं हो सकता। अब ऐसे केस में अगर अचानक ऐसा कुछ होता है तो उनकी जगह पे कोई नया ऑफिसर आएगा, कम ऑन हेलो, इनके जगह पे कोई नया ऑफिसर आएगा, राइट। वो, वो कहते हैं ना अगले दिन अपने मोहल्ले में ऐश्वर्या आई, तो इनके, इनके पास भी तो कोई जाएगा तो कोई आएगा। अब जब नया ऑफिसर आएगा तो एक क्वेश्चन खड़ा होगा, ये जो नया ऑफिसर है ये काम कहाँ से स्टार्ट करेगा, वहाँ से जहाँ से पहले ऑफिसर ने छोड़ा था, या वो फाइल को उसको जीरो से चालू करनी है। इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए सेक्शन 129 लेकर के आए that the person who is the succeeding officer will start the case from a place where earlier officer has left the work. यानी वो वहीं से चालू करेगा जहाँ से वो पहले ऑफिसर ने क्या किया है, लीव किया है। So the succeeding officer will start the case from the place where earlier officer has leave the work. However assessee may request the AO to kindly start the case from zero. Assessee do have right कि सर फिर से एक बार आप जीरो से चालू कीजिए। AO has to start the work where the preceding officer has left the work, where the preceding officer has left the work. Section 129 ये कहता है। अब ये भी नहीं होता क्योंकि मान लीजिए कोई केस है, ऑफिसर वहाँ से हट गया है, NEAC तुरंत उठा के ये केस किसी और के पास क्या कर देता है, transfer. So now this section is also handled by who? NEAC, that is National E Assessment Centre. Yes, so where AO ceased to exercise the jurisdiction, succeeding AO may continue the proceeding from the stage at which proceeding was left. However, assessee may demand to relook the matter from the beginning. Yes. चलिए, अब ये सारी चीज किसको ट्रांसफर कर दी गई है? सेक्शन 120 इनकम टैक्स ज्यूरिसडिक्शन कैसे डिसाइड करेगा, सेक्शन 124 नोटिस किस बेसिस पे भेजी जाएगी, सेक्शन 127 केस ट्रांसफर कैसे होंगे, सेक्शन 129 इनकम्बेंसी अगर ऑफिस में हो जाती है, ऑफिस खाली हो जाता है तो नया ऑफिसर कहाँ से आएगा, ये सब कुछ अब किसके हाथ में दे दिया? NEAC, that is National E Assessment Centre, faceless assessment के लिए।
तो अब पहले क्या होता था, ये ऑफिसर्स एक्सरसाइज करते थे, अब ये भी जो की चीजें हैं ये ऑटोमेटिक ही हो जाती है सॉफ्टवेयर के थ्रू, ऑटोमेटिक केसेस इधर से उधर ट्रांसफर हो जाते हैं। जब हम असेसमेंट टॉपिक में जाएंगे हम वापस इस चीज को बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, राइट। तो central government may make a scheme by notification. तो फेसलेस असेसमेंट लाने का पावर कहां से आया? यहां से आया सर। तो central government may make a scheme for the purpose of exercising all और any of the power referred to in section 120, 124, 127 और 129। क्यों लाया? आखिर ऑब्जेक्टिव क्या था इस फेसलेस असेसमेंट को लाने का? एफिशिएंसी इंक्रीज करने से। देखिए इंसान जो है वो 6 बजे उठा करके अपना बैग चल देगा, भैया मेरा घर है, मेरा पर्सनल टाइम है, लेकिन सिस्टम तो रात 1 बजे भी वर्क कर सकता है। एफिशिएंसी लाने के लिए ये काम हुआ है। दूसरा ट्रांसपेरेंसी। देखिए जहां ह्यूमन इन्वॉल्व है वहां पे एडजस्टमेंट्स पॉसिबल है, यस और नो। जहां ऑफिसर है, गवर्नमेंट ऑफिसर है, हम सब जानते हैं कहीं ना कहीं चीजें एडजस्ट हो जाती थी। करप्शन खत्म करना है, ट्रांसपेरेंसी लेकर के आना है, सिस्टम ला दो, बीच में का पैसा ही गायब हो गया। अकाउंटेबिलिटी, भैया जो गवर्नेंस करने बैठे हैं एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, they are accountable to people, growth के लिए, राइट टैक्स कलेक्शन के लिए। तो भैया तीन ऑब्जेक्टिव से फेसलेस असेसमेंट को लेके आए हैं, एफिशिएंसी, ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी के लिए। क्यों, क्या हासिल होगा इससे? Eliminate interface between income tax authority and assessee. Income tax department और असेसी के बीच में किस्सा ही खत्म कर देना, एलिमिनेट कर देना। देखिए होता क्या था, मैं आपको बताता हूं। इमेजिन कीजिए एक छोटा सा गांव, गांव में क्या होता था, ऑलमोस्ट हर व्यक्ति एक दूसरे को पहचानता है। भारत का आज भी मैक्सिमम पॉपुलेशन रूरल एरियाज के अंदर में रिसाइड करता है, यस और नो। अब होता क्या था, छोटा सा गांव है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भी वहीं पे, असेसी भी वहीं पे, लगभग एक दूसरे को पहचानते ही है, या दो पर्सन के थ्रू तो तीसरे की पहचान निकल जाती है। तो चीजें क्या हो जाती थी, एडजस्ट हो जाती थी। ये इंटरफेस ही खत्म कर दिया। Now it is you versus the system, it is not between you and the assessee, it is you versus the system हो गया, right. Optimum utilization of resources. अब अंडरस्टैंड कीजिए, शहर में जो एओ है ये ओवर ऑक्यूपाइड है, और गांव में जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट्स है, राइट, वहां के ऑफिसर को उतना काम नहीं, क्योंकि गांव में इतना ज्यादा रिटर्न का कल्चर है नहीं। तो यहां लोग शहर में आने से डरते थे क्योंकि काम ज्यादा करना पड़ेगा, और गांव वाले बिल्कुल मस्त मजे मार रहे हैं आराम से, राइट। वहां पे तो साला कोई रिटर्न ही नहीं भर रहा, पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तो एग्जिस्ट कर रहा है, या रिटर्न उतने नहीं भरे जा रहे। अब यहाँ पे रिसोर्सेस फुल्ली यूटिलाइज नहीं हो रहा क्योंकि सैलरी तो सबको बराबर मिल रही, सुविधाएं तो सबको बराबर मिल रही, भैया रहने के लिए क्वार्टर तो हर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वाले को मिल रहे, इसीलिए रिसोर्सेज यूटिलाइजेशन। अब ऑनलाइन एलोकेशन, जहां यहां लोड ज्यादा दिखे, जो ऑफिसर खाली है केस का फाइल अक्रॉस इंडिया कहीं पे भी चले जाएगा। पहले एक सेक्शन हुआ करता था, सेक्शन 124, जो कहता था कि जो असेसमेंट होगा वो आपकी ही जुरिस्डिक्शन वाला ऑफिसर कर पाएगा, वो आपके ही जुरिस्डिक्शन वाला ऑफिसर हैंडल कर पाएगा।
अब ये ज्यूरिसडिक्शन वाला सिस्टम ही खत्म हो गया। पुणे में बैठे हुए बंदे का केस अब चेन्नई में भी ओपन हो सकता है, नागालैंड में भी ओपन हो सकता है, जम्मू में भी ओपन हो सकता है। यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, क्या बेटा? यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। अब जो वहां के रिसोर्स अवेलेबल है, यहां का फाइल उनको ट्रांसफर हो जाएगा। और अब पूरा असेसमेंट जो हो चुका है पेपरलेस हो चुका है, पेपर का काम ही नहीं पड़ता, सब कुछ पीडीएफ पे अपलोड करके आपको देने का है। यस। तीसरा, introducing team based exercise of power. पहले क्या होता था, एक ही ऑफिसर सब काम करता था, डॉक्यूमेंट्स भी उसी को मंगाने हैं, वेरीफाई भी उसी को करना है, वैल्यूएशन भी वही निकाल रहा है, यू नो, कोई वेरिफिकेशन करना है, किसी एक्सटर्नल वेरिफिकेशन करने हैं। फॉर एग्जांपल आपने लिखे डेटर बीस हजार, सच में डेटर बीस हजार है कि नहीं, तो सब कुछ वो खुद ही करता था, स्वतः सर्व काम करायचं, सब कुछ वो खुद ही करता था। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने काम ही खत्म कर दिया। अब ऑफिसर के साथ साथ चार टीम बना दी, आगे जब फेसलेस असेसमेंट होगा तब देखेंगे, राइट। एक वेरिफिकेशन टीम बना दी, एक रिव्यू टीम बना दी, एक टेक्निकल टीम बना दी। अब टेक्निकली सब कुछ वो करता ही नहीं, रादर आप समझिए उसके हाथ से पावर ही छीन लिया। समझ में आया? पहले वो सब कर सकता था, तो सब एडजस्टमेंट वो कर सकता था। अब उसको छह अलग-अलग लोग जो अलग-अलग एरिया में बैठे होंगे, अलग-अलग स्टेट में बैठे होंगे, जो इसके बारे में उसको आइडिया तक नहीं है, बिलीव मी, अब उसको आइडिया भी नहीं है। अब ये हैंडल होगा तो एक आदमी नहीं, team based exercise of power, उसका लोड कम हो जाएगा, ये पांच लोगों में डिवाइड हो जाएगा, एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा, ट्रांसपेरेंसी भी आएगी और काम स्पीड में होगा। सर पहले मैं जानता था, हमारी जब आर्टिकलशिप होती थी सर, एक एक असेसमेंट को कंप्लीट करने के लिए टेक्निकली छः छः सात सात महीने लग जाते थे। अब आप देखिए इतना फास्ट हो चुका है सर, बीस बाईस दिन के अंदर में तो असेसमेंट हो जाते हैं, पंद्रह दिन के अंदर में तो रिफंड आने चालू हो गए यार। इनकम टैक्स के रिफंड पंद्रह दिन में आने चालू हो चुके हैं, एक से डेढ़ महीने के अंदर में तो असेसमेंट कंप्लीट हो जा रहे हैं। और सर जब से यू नो ये फेसलेस असेसमेंट आया है, एक्सपोनेंशियल असेसमेंट्स आ गए, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आया है। ऑब्वियस है, सिस्टम है, रात में भी काम कर रहा है। ऐसा नो, उसको कौन सा हो आता थे सब्जी ऑन रह लो, उसको क्या करना है, उसको कौन सी सब्जी लेके जानी है। Getting the point? सो अब इन वर्ड्स को थोड़ा सा याद रख लीजिए, ये हर जगह आएगा, जहां जहां पे भी फेसलेस आएगा ये, ये जो पैराग्राफ है सेकंड पैराग्राफ ये आएगा ही। अब क्या क्या याद करना मैं आपको बताता हूं। Central government may make a scheme for faceless, जो भी आगे नाम लिखा होगा डैश, ठीक है। इसके नीचे to impart efficiency transparency accountability, efficiency transparency accountability, ETA, efficiency transparency accountability. क्या करना है? Eliminate the interface, optimum utilization of resources, team based assessment. Come on, come again. Eliminate the interface, optimum utilization of resources and team based exercise of power. Getting the point?
चलिए, तो ये थे आपका इनकम टैक्स अथॉरिटी। आपने मेरे साथ इस चैप्टर के अंदर में क्या जाना, इनकम टैक्स अथॉरिटी क्या होती है, इनकम टैक्स अथॉरिटी के पावर क्या होते हैं और ये पावर अब कौन एक्सरसाइज करेगा। 116 इनकम टैक्स अथॉरिटी का हायरार्की देता था, 119 सीबीडीटी के पावर आपको बताता था, एंड सेक्शन 130 अब पांच अलग सेक्शन को खा के बैठा है, जहां पे अब सारे पावर जो जितने भी थे सीबीडीटी के वो अब कौन एक्सरसाइज करने वाला है sir, mostly N E A C, that is National E Assessment Center handle करने वाला है। Getting it और not, exam point of view से 16 एंड 19 एंड 130 इज रेलेवेंट, वो भी 0 से 4 में, 0 में ज़्यादा चांसेस है, 4 में नहीं। Getting it? तो एक और टॉपिक मालिक आपका खत्म होता है इनकम टैक्स अथॉरिटी, और ये था आपका लेक्चर नंबर 3 का Part A. 500 लाइक अगर मुझे नहीं मिल रहे हैं तो सर आगे का वीडियो अपलोड करने में बड़ा मुश्किल होगा, तो सर जल्दी से अपलोड कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, ठोक दीजिएगा। एक लेक्चर को रिकॉर्ड करने में बहुत मेहनत लगती है और इसे पूरे इंडिया में एक नोबल पर्पस के लिए कि भारत का हर बच्चा पढ़ पाए, इसे देने के लिए बहुत दम लगता है सर, हर एक जन नहीं कर सकते, आप जानते हैं। लाइक दीजिएगा। मिलता हूं आपसे पार्ट बी के अंदर में। अच्छा, अब सेक्शन 119 भी हम लोगों ने पढ़ लिया, तो बस एक काम कीजिए आप 119 एंड 130 भी आप क्या कर लीजिए, लिख लीजिए फटाफट। Power of CBDT, CBDT can issue notification, circular, order including special order or instructions. However, CBDT can't issue two orders. However, CBDT can't issue two orders. Point number A, <coughs> require income tax authority to make a particular assessment or assessment in particular manner.
interfere with discretion of CIT appeal. CBDT can provide any relief, extension of time <coughs> as it think fit. Done है। चलिए आ जाइए सेक्शन 130, सेक्शन 130 faceless exercise of power. Any AC shall exercise all power specified under section 120, 124, 127, 129 to impart <coughs> efficiency, transparency, accountability. To eliminate The interface between <coughs> income tax department and assessee introduced team based assessment utilization of resources. Check कर लीजिए मालिक। डन है सर। चलिए दैट्स इट मालिक।